हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आशा करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे और अपने एग्ज़ाम का प्रिपरेशन अच्छे प्रकार से कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम PHYSICS के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हल करेंगे जो आपके आने वाले group D and NTPC exam के लिए ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होगा। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, आपके सामने यह पहला प्रश्न है कि किसी निर्दिष्ट दिशा में किसी वस्तु की गति को क्या कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, वेग। फ्रेंड्स, इसके साथ आप याद रखिएगा कि जो वेग होता है, वेग एक सदिश राशि है। फ्रेंड्स, वेग एक सदिश राशि, इसको भी आप साथ में याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है। तो फ्रेंड्स, जब किसी पिंड का वेग, मान और दिशा दोनों नियत होता है तो उस पिंड का वेग समरूप कहलाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि चाल, दूरी और समय का सही संबंध है। तो फ्रेंड्स, आपको बताना है कि जो चाल होता है और दूरी है और समय का सही संबंध क्या है। फ्रेंड्स, आपको पता होना चाहिए कि जो चाल होता है, चाल का जो फार्मूला होता है दूरी बटा के समय होता है। ठीक है फ्रेंड्स, और देखिए यहाँ पे क्या है कि जो चाल है, चाल को यस से दिखाया गया है, दूरी को डी से दिखाया गया है और समय को कैपिटल टी से। तो फ्रेंड्स, यस बराबर आता है आपका यस बराबर डी बटा के टी। देखिए इसमें ऑप्शन में कहाँ पे है, तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी, यस बराबर डी अपान टी। तो चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि तत्कालिक वेग और औसत वेग तब बराबर होते हैं जब वस्तु होता है। तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, जब पिंड का जो त्वरण होता है यदि शून्य होता है तो उस समय तत्कालिक वेग और औसत वेग बराबर होते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है जब पिंड का। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है जब पिंड होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, वेग जब समरूप होगा तो पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। आपका अगला प्रश्न है तो मुक्तावस्था में गिरते हुए पिंड एक पिंड द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होता है। फ्रेंड्स आप याद रखिएगा, जब कोई पिंड मुक्त अवस्था में गिरता है तो उस समय उसका जो प्रारंभिक वेग जो होता है यू बराबर जीरो होता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको बताना है कि मुक्तावस्था में गिरते हुए एक पिंड द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होता है।
तो फ्रेंड्स देखिए, आपको पहले पता होना चाहिए जो गति का द्वितीय नियम होता है, गति का द्वितीय नियम का है फ्रेंड्स, यस बराबर होता है U T plus half A T square. ठीक है, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे टी है। फ्रेंड्स देखिए मुक्तावस्था में तो यहाँ पे मुक्तावस्था में जब कोई पिंड गिरता है तो यू बराबर क्या होगा फ्रेंड्स, जीरो। यहाँ पे इसका प्रारंभिक वेग जीरो होने का मतलब कि पूरा भाग जीरो हो जाएगा। ठीक है, और यस बराबर तब क्या हो जाएगा कि प्रोपोर्शनल टू टी स्क्वायर, यानी कि समय के वर्ग के समानुपाती होता है। तो मुक्तावस्था में गिरते हुए एक पिंड का द्वारा तय की गई दूरी जो होता है, दूरी समय के स्क्वायर के बराबर होता है। तो इस प्रश्न का आपका राइट आंसर होगा कि सी होगा, गिरने गिरने के समय का वर्ग होता है फ्रेंड्स। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि पाँच किग्रा की वस्तु पर 40 न्यूटन के बल को लगाने से प्राप्त त्वरण होगा। तो फ्रेंड्स देखिए आपको पता होना चाहिए कि एफ बराबर जो होता है, एफ बराबर होता है एम ए स्क्वायर, जहाँ पे एफ एम द्रव्यमान होता है, ए जो होता है त्वरण, और यहीं पे ए पूछा है आपसे कि ए का मान कितना होगा। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ए स्क्वायर नहीं होता है, सिर्फ एफ इक्वल टू होता है एम ए। ठीक है, तो एम को इसके नीचे कर देंगे तो हो जाएगा आपका एफ बराबर ए एफ ये बटा के यम बराबर ए। देखिए एफ का मान कितना दिया है, एफ का मान यहाँ पे कितना दिया है फ्रेंड्स, एफ का मान दिया है चालीस, तो यहाँ पे चालीस लिख लीजिए। और यहाँ पे आपका द्रव्यमान कितना दिया, पाँच के जी बटा के पाँच, यानी पाँच का आठ, पाँच का चालीस में भाग देंगे आपका आएगा आठ, यानी आठ मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए। तो फ्रेंड्स चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक भीड़ भाड़ वाली सड़क पर एक बस की गति एक का एक उदाहरण है। फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो एक भीड़ भाड़ वाली सड़क होती है उस पर जो बस की गति कैसी हो सकती है, समान हो सकती है या असमान। तो फ्रेंड्स आप देखे होंगे जो भीड़ भाड़ वाली स्थान होता है यहाँ वहाँ पे बस जो होता है कभी रुकता है कभी चलता है, कभी रुकता है कभी चलता है, अर्थात जो उसकी गति होती है असमान होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समान समांतर हो तो बताना है फ्रेंड्स कि यदि वेग और समय का ग्राफ फ्रेंड्स क्या होता है। देखिए ये होता है वेग समय का ग्राफ, यहाँ पे वेग को दिखाते हैं वेग, और इस पे जो होता है समय होता है। ठीक है, इसके बीच कह रहा है कि समय यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समांतर हो तो यानी समय के अक्ष के समानांतर क्या है, वेग है। तो देखिए इस समय फ्रेंड्स आपका क्या हो रहा है कि वेग में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो इस समय आपका वेग क्या है, नियत है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए, वस्तु नियत वेग से चल रही है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं फ्रेंड्स। आपका अगला प्रश्न है कि नीचे दिए गए वेग समय ग्राफ का कौन सा भाग शून्य त्वरण को प्रदर्शित करता है। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आपका बीसी, क्योंकि देखिए यहाँ पे वेग में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो रहा है बीसी में। तो इस समय जब आप जब आपका वेग क्या होगा फ्रेंड्स, आपका नियत होगा, अभी आपको ऊपर समझाए हैं।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि गति का दूसरा समीकरण और समय के बीच संबंध देता है। तो फ्रेंड्स अभी आपको ऊपर समझाए हैं कि गति का दूसरा समीकरण क्या होता है फ्रेंड्स, यस बराबर होता है U T plus half A T square, ये गति का दूसरा समीकरण होता है। तो समय के बीच संबंध क्या होता है, तो इस समय फ्रेंड्स आपकी जो होता है ये स्थित होता है, ठीक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सी मात्रा चाल के साथ इसकी गति निर्दिष्ट करती है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है, देखिए फ्रेंड्स इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं आपके एग्जाम के लिए सभी प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आपका अगला प्रश्न है कि एक निर-, एक निश्चित दिशा में बढ़ रही वस्तु की गति को वैज्ञानिक शब्दावली में से किस पद के रूप में जाना जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए, वेग। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देखते हैं। वेग में परिवर्तन अपान लगने वाला समय क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी। फ्रेंड्स इसमें आप याद रखिएगा कि जो त्वरण होता है वेग में परिवर्तन अपान समय होता है, यानी कि डी भी अपान डी टी होता है। इसको आप याद रखिएगा, ये वेग का, सॉरी दोस्तों, ये त्वरण का फार्मूला होता है, यानी कि वेग में जो परिवर्तन होता है और समय में जो परिवर्तन हो उसका जो रेशियो होता है उसे हम क्या कहते हैं, त्वरण कहते हैं। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक समान तल वाली सीधी सड़क पर नियत त्वरण पर दौड़ने वाली कार के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सत्य है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स डी, यानी कार का वेग निरंतर बदल रहा है। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स डी। आपका अगला प्रश्न है कि जब कोई वस्तु एक समान गति से गति कर रही हो तो इसका त्वरण क्या होगा? तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कि जो वस्तु का एक समान गति है तो गति में यानी कि परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो उस समय आपका वेग क्या हो जाएगा, शून्य होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अभी आपको ऊपर एग्जाम्पल में दिया था, इस प्रकार ग्राफ दिया था, ठीक है, इस प्रकार अभी ऊपर पढ़ के आए हैं कि यहाँ पे वेग में परिवर्तन नहीं हो रहा है। जब वेग में परिवर्तन नहीं होता है तो उस समय उसका त्वरण क्या होता है, जीरो होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि उपयोग एक वस्तु की समग्र गति का वर्णन करने और किसी दिए गए समय पर इसकी प्रारंभिक स्थिति के संदर्भ में अंतिम स्थिति का पता लगाने के लिए किया जाता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, दूरी और विस्थापन। आपका अगला प्रश्न है कि वेग और समय का गुणनफल प्रदान करता है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो वेग होता है और समय होता है इन दोनों का गुणनफल क्या प्रदान करता है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा विस्थापन। तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए कि जो वेग होता है विस्थापन बटा के विस्थापन बटा के समय होता है, ठीक है, समय। जब समय का वेग में गुणा करेंगे तो वेग गुणे समय हो जाएगा, जिससे आपको क्या पता चलेगा, विस्थापन पता चलेगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। आपका अगला प्रश्न है, यदि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी शून्य हो और वस्तु का विस्थापन कितना होगा? तो फ्रेंड्स आपको बताना है यहाँ पे कि किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी क्या हो, शून्य हो, तो वस्तु का वस्तु का विस्थापन क्या होगा, तो वस्तु का विस्थापन भी फ्रेंड्स शून्य होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। आपका अगला प्रश्न है कि एक वस्तु को ऊपर की ओर फेंका जाता है, यह 100 मीटर की ऊंचाई तक जाती है और फिर फेंकने वाले के पास वापस आ जाती है। तो इसमें से बताना है कि कौन सा कथन सही है। देखिए फ्रेंड्स, किसी वस्तु को यहाँ से फेंका जाता है ऊपर 100 मीटर तक, फिर वो ये लौट के यहीं पे आ जाता है अपने नीचे जहाँ से फेंका जाता है 100 मीटर। तो फ्रेंड्स देखिए, जहाँ से वो जाता है फिर वहीं पे आ जाता है, तो उस कंडीशन में आपका विस्थापन क्या हो जाता है, जीरो होता है। तो यहाँ पे आपका विस्थापन क्या होगा, जीरो होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, वस्तु का वास्तविक विस्थापन शून्य होगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है, विस्थापन की परिवर्तन की दर को क्या कहा जाता है? तो विस्थापन के परिवर्तन की दर को फ्रेंड्स वेग कहते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। देखिए फ्रेंड्स, अभी आप इस फार्मूले को भी याद रखिएगा, ये एक फार्मूला होता है कि वेग बराबर होता है विस्थापन की परिवर्तन की दर। जैसे आपको त्वरण के ऊपर बताए हैं कि वेग परिवर्तन के दर को त्वरण करते हैं, उसी प्रकार वेग जो होता है विस्थापन की परिवर्तन की दर होता है। आपका अगला प्रश्न, यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो इसे कहते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स असमान गति। ठीक है, यदि कोई वस्तु समान समय अंतराल में असमान दूरी तय करती है तो उसे क्या कहते हैं, असमान गति। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं ये आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसको आप ध्यानपूर्वक देखिएगा और इसे आप याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि निरंतर शक्ति प्रदान करने वाली किसी मशीन के द्वारा कोई पिंड एक सरल रेखा में चलाया जाता है तो टी सेकेंड में पिंड द्वारा तय की गई दूरी निम्न के समानुपाती होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा फ्रेंड्स डी। आपका अगला प्रश्न है कि जब एक पर्यवेक्षक के सापेक्ष समय के साथ वस्तु की स्थिति लगातार बदलती जा, जा रही है तो उसे क्या कहते हैं फ्रेंड्स, तो कहा जाता है कि वह गतिशील होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। जब एक पर्यवेक्षक के सापेक्ष समय के साथ उस वस्तु की गति लगातार बदल रही है तो उसमें क्या कहा जाएगा कि वह वस्तु जो होता है गतिशील होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर आपका बी होगा। आपका अगला प्रश्न है कि किसी वस्तु का त्वरण उस इसके प्रति इकाई समय में हुए परिवर्तन होता है। तो फ्रेंड्स जो त्वरण होता है, अभी ऊपर आपको बताएँ कि जो त्वरण होता है वेग परिवर्तन की दर होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। आपका अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक वेक्टर मात्रा है? वेक्टर मात्रा का मतलब होता है कि आपका सदिश राशि बताना है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा डी होगा, वेग। तो फ्रेंड्स इसके साथ आप याद रखिएगा जो समय होता है, तापमान हुआ और दूरी हुआ, ये आपका एक अदिश राशि है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप याद रखिएगा कि जो वेग होता है एक वेक्टर क्वांटिटी है। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। आपका अगला प्रश्न है कि फ्रेम के संदर्भ में जो समय का फंक्शन है, एक वस्तु की स्थिति में परिवर्तन की दर क्या है, उसे क्या कहा जाता है? इस प्रश्न का राइट आंसर होगा आपका वेग। वेग बराबर फ्रेंड्स अभी बताए हैं कि विस्थापन में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं, वेग कहते हैं। इसको आप याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पे आप अगला प्रश्न देख सकते हैं कि समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को क्या कहा जाता है। तो फ्रेंड्स यह मतलब प्रश्न आपको कह रहा है कि समय के साथ किसी वस्तु का वेग दिखाने वाले ग्राफ को क्या कहते हैं, वेग समय ग्राफ कहते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। आपका अगला प्रश्न है कि शून्य त्वरण का अर्थ होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर बताए फ्रेंड, जो शून्य त्वरण होता है तो इसका मतलब होता है कि जब शून्य त्वरण यानी त्वरण आपका जब शून्य होता है उस समय वेग में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात वेग स्थित होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। ये प्रश्न आपका कई बार रिपीटेड हो चुके हैं फ्रेंड्स। देखिए ऊपर कई बार आपको बता बताते चले आ रहे हैं कि वेग परिवर्तन की दर को ही त्वरण कहते हैं। आपका अगला सवाल है कि धनात्मक त्वरण का अर्थ होता है, तो जो फ्रेंड्स धनात्मक त्वरण का अर्थ क्या हो सकता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, वस्तु का वेग बढ़ बढ़ जाता है। ठीक है, तो धनात्मक त्वरण का मतलब क्या होता है कि वस्तु का वेग बढ़ जाता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं फ्रेंड्स। अगला प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, गति का द्वितीय समीकरण होता है। तो फ्रेंड्स अभी आपको ऊपर बताएँ गति का द्वितीय समीकरण क्या होता है कि यस बराबर होता है U T plus half A T square. तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। फ्रेंड्स इसके साथ आप याद रखिएगा कि जो बी वाला ऑप्शन दिया है ये आपका गति का प्रथम नियम है, V equal to U plus हा V equal to U plus A T, ये आपका गति का प्रथम नियम है, जबकि S equal to U two plus half A T square ये आपका सेकंड नियम है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि शून्य से स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु है। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, समान त्वरण होता है। शून्य से स्वतंत्र रूप से कोई वस्तु गिरता है तो वस्तु उस समय क्या होता है, समान त्वरण होता है। आपका अगला प्रश्न है कि वह भौतिक राशि जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकती। तो फ्रेंड्स आप इसको याद रखिएगा, ये आपके एग्जाम में कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं कि भौतिक राशि, उस भौतिक राशि को बताना है जो कभी भी ऋणात्मक नहीं हो सकता। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ए, यानी कि जो दूरी होता है कभी भी ऋणात्मक नहीं होता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, इसमें जितने भी प्रश्न लिए गए हैं ये आपके प्रश्न जो है कई बार एग्जाम में रिपीटेड हो भी चुके हैं, ठीक है। तो आपका अगला प्रश्न है कि कोई पिंड भी वेग के साथ, सॉरी दोस्तों, कोई पिंड वेग भी के साथ ऊपर की ओर ऊर्ध्वाधर रूप से फेंका जाता है, यह ऊंचाई एच तक पहुंचने के बाद पृथ्वी की ओर लौट आता है। पिंड द्वारा तय की गई दूरी तथा विस्थापन का अनुपात क्या होगा? देखिए फ्रेंड्स बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। देखिए यहाँ पर कह रहा है कि किसी वस्तु को यच ऊंचाई पर फेंका जा रहा है, यहाँ पर यच ऊंचाई तक गया, फिर ये लौट के फिर वहीं जहाँ से फेंका गया था वहीं पर आ जाता है, यानी यच ऊंचाई तक गया है, फिर यह फिर वो कहाँ पे आया गया है, नीचे आ गया है। तो यहाँ पे जो दूरी होगा आपका, यहाँ पे याद रखिएगा जो दूरी होगा, दूरी जो कि यहाँ पे गया फिर वापस आया, तो दूरी क्या हो जाएगा, यच गया यच आया, टू एच दूरी हो जाएगा। लेकिन यहीं पे याद रखिएगा कि विस्थापन क्या होगा, यहाँ पे जहाँ से गया फिर वहीं पे वापस आ गया, उस समय विस्थापन आपका क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका पूछ क्या रहा है कि दूरी तथा विस्थापन का अनुपात, यानी दूरी बटा के विस्थापन का अनुपात, यानी टू एच में जब जीरो का भाग देंगे तो क्या आएगा फ्रेंड्स, इनफाइनाइट। तो दूरी अपान विस्थापन का अनुपात क्या हो जाएगा, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा डी, अनंत। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि किसी पिंड के वेग समय का ग्राफ सरल रेखा में आता है तथा मूल बिंदु से गुजरते हुए यक्स अक्ष को छूता है, पिंड गतिशील होगा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, बदलते हुए त्वरण से होगा। चलिए फ्रेंड्स अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि किसी वाहन की गति माप यंत्र बताता है उसकी, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका तात्क्षणिक चाल। आपका अगला प्रश्न होगा कि एक समान त्वरण पर गति के समीकरण में कौन सा समीकरण सही है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बताना है कि समान त्वरण पर गति के समीकरण में कौन सा समीकरण सही है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B, V equal to U plus A T. ये गति का प्रथम नियम भी है, इसको भी याद रखिएगा कि गति का जो प्रथम नियम होता है V equal to U plus A T होता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक पिंड भी, सॉरी दोस्तों, एक पिंड यू वेग से ऊर्ध्वाधर रूप से एक फर्श से टकराता है तो फिर उसी गति से उछलता है, गति में परिवर्तन होगा। तो फ्रेंड्स जो गति में परिवर्तन होता है माइनस टू you होगा, ठीक है। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। आपका अगला प्रश्न है किसी पिंड का वेग समरूप कहा जाता है जब, तो फ्रेंड्स आपको बताना है कि जो पिंड होता है उसका वेग समरूप कब होगा। तो फ्रेंड्स आपको ऊपर कई बार बताते हुए आए हैं कि जब वेग का मान और दिशा दोनों नियत होता है उस समय पिंड का वेग क्या होता है, समरूप होता है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि एक समान वृत्तीय गति में, यानी कि आपको बताना है कि जो एक समान वृत्तीय गति में क्या होता है। तो इस प्रश्न का जो आपका राइट आंसर होगा चाल, चाल अचर और वेग चर होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि वेग भी से चलती हुई कार का ड्राइवर ए दूरी पर अचानक सामने एक चौड़ी दीवार देखता है, उसे निम्नलिखित करना चाहिए। तो फ्रेंड्स देखिए, भी वेग से मतलब कार ड्राइवर है, कार चला रहा है, सामने यदि दीवार देखता है तो उसे तुरंत क्या करना चाहिए, ब्रेक लगाना चाहिए या तुरंत गाड़ी को मोड़ लेना चाहिए। इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि किसी पिंड का विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है पिंड का। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर होगा त्वरण समरूप होता है। देखिए फ्रेंड्स पिंड का जो विस्थापन समय के समानुपाती पाया जाता है, यानी कि जो विस्थापन होता है फ्रेंड्स समय के क्या दिया है, समानुपाती दिया है, यानी कि टी के समानुपाती दिया है, उस समय क्या होता है फ्रेंड्स त्वरण समरूप होता है। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स ये जितने भी प्रश्न हैं आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको आप याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, यदि आप याद रखेंगे तो आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो आपका अगला प्रश्न है कि मुक्तावस्था में गिरते हुए एक पिंड द्वारा तय की गई दूरी समानुपाती होता है। तो फ्रेंड्स अभी आपको ऊपर बता के आए हैं कि जब कोई वस्तु मुक्त अवस्था से गिरती है उस समय उसका जो प्रारंभिक वेग क्या होता है, जीरो होता है, और उस समय यस इक्वल टू क्या होता है, टी स्क्वायर होता है, यानी समय के वर्ग के समानुपाती होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि मोटर गाड़ियाँ ए एंड बी के द्वारा समय ग्राफ से पता चलता है, यानी कि ए एंड बी जो यहाँ पे दिया है दूरी और समय ग्राफ से पता चलता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो दिया है कि ए दिया है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, ए लिखा है और बी, इसमें बताना है फ्रेंड्स, ये आपके सामने ऑप्शन है। तो पूरी दूरी तक ए की अपेक्षा बी अधिक वेग से चलता है, यानी कि बी का जो वेग होता है ए की अपेक्षा क्या है, अधिक, यानी बी का जो वेग होता है ए की अपेक्षा अधिक है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी, यानी पूरी दूरी तक ए की अपेक्षा बी अधिक वेग से चली। चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित ग्राफ क्या प्रदर्शित करता है, यानी देखिए यहाँ पे वेग दिया है, यहाँ पे समय दिया है, यानी कि देखिए वेग में किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं हो रहा है, यानी कि वेग एक समान मतलब कि गति से चल रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका जो त्वरण होता है, त्वरण क्या होगा, एक समान होगा। तो फ्रेंड्स इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा।
चलिए अगले प्रश्न को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि शून्य से स्वतंत्रता रूप से गिरने वाली वस्तु की, तो फ्रेंड्स देखिए इसको भी आपको ऊपर समझा के आए हैं कि शून्य से स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु की समान त्वरण होता है, यानी इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। आपका अगला प्रश्न है कि एक वस्तु असमान वेग तथा समान त्वरण से गतिमान है तब, तो देखिए फ्रेंड्स जब वस्तु असमान वेग होता है और समान त्वरण होता है तो उस समय वेग समय ग्राफ जो रेखीय होगा। इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। देखिए फ्रेंड्स अभी ऊपर बताएं कि जहाँ यहाँ पे वेग होता है, ठीक है, और समय होता है, इसके बीच जो ये ग्राफ खींचा जाता है क्या होता है, रेखीय होता है। तो वेग समय ग्राफ क्या होगा फ्रेंड्स, रेखीय होगा। आपका अगला प्रश्न है कि पिंड का त्वरण प्रदर्शित करता है। जो पिंड का त्वरण पर, पर, सॉरी दोस्तों, जो पिंड का त्वरण होता है विस्थाप मतलब वेग परिवर्तन की दर होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर वेग परिवर्तन की दर तो देखिए होता है फ्रेंड्स, लेकिन यहाँ पे देखिए वेग परिवर्तन की दर कहीं पे नहीं दिया है, लेकिन इसको क्या किया है कि वेग परिवर्तन की दोबारा जब परिवर्तन हुआ है तो उसे हम क्या कहते हैं, त्वरण कहते हैं। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा, तो इसको आप याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है कि एक कण एक समान वेग से गतिमान है, कण की गति के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा सी, इसका त्वरण वेग के विपरीत दिशा में होगा। चलिए अगले प्रश्न को करते हैं। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए आपका अगला प्रश्न है कि एक समान वेग से चलती किसी वस्तु का त्वरण होता है। एक समान वेग से कोई वस्तु चलती है तो उसका त्वरण क्या होता है फ्रेंड्स, शून्य होता है। इस प्रश्न का राइट आंसर डी होगा। मंदता का अर्थ है, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर होगा ए, मंदता का अर्थ ऋणात्मक, ऋणात्मकता होता है, इसको याद रखिएगा। आपका अगला प्रश्न है कि किसी वस्तु का वेग व्यतीत हुए समय के समानुपाती होता है वस्तु का, तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा एक समान त्वरण। देखिए फ्रेंड्स ऊपर अभी जितने भी क्वेश्चन यहाँ पर कराए जा रहे हैं ये आपको ऊपर सभी क्वेश्चन करा चुके हैं। एक वस्तु की गति, एक वस्तु के प्रति इकाई समय में वेग में परिवर्तन की माप होता है, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा त्वरण, यानी वेग परिवर्तन की दर को क्या करते हैं फ्रेंड्स, त्वरण कहते हैं। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, एक साइकिल स्थिर त्वरण से चलायमान है, पीछे के पहिए का घर्षण बल होगा, तो फ्रेंड्स पश्च पश्च दिशा में होगा, अर्थात पीछे की ओर उस पर क्या लगता है, घर्षण लगता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर सी होगा। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स, यदि वेग समय ग्राफ समय अक्ष के समानांतर हो तो गति होती है, तो फ्रेंड्स एक समान एक समान उसकी गति होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर ए होगा। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि समान त्रिज्या की एक लोहे की गेंद व लकड़ी की गेंद को निर्वात में एच ऊंचाई से गिराया जाता है, दोनों के पृथ्वी तक पहुंचने में लगा समय होगा, तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा बिल्कुल समान होगा, तो इस प्रश्न का राइट आंसर बी होगा। आपका अगला प्रश्न है फ्रेंड्स कि एक समान त्वरण गति के लिए वेग समय ग्राफ होता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ए। तो फ्रेंड्स सरल रेखा होता है। तो फ्रेंड्स जितने भी प्रश्न इसमें आप कई बार प्रश्न को पूछने का तरीका और कई बार प्रश्न रिपीटेड हुए हैं, जिससे आप सभी को ये प्रश्न पूरे अच्छे तरह का तरीके से याद हो चुका होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा इस पे आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.